तो सबसे पहले हमारा स्टेप वन है। स्टेप वन होता है, हमें पता होना चाहिए कि नंबर ऑफ Flip-Flop कितने यूज करने हैं, ठीक है। नंबर ऑफ Flip-Flops, ये हमारा स्टेप वन है। तो इसके लिए हमारा फॉर्मूला है two raise to the power n is greater than equal to capital N. तो यहाँ पर जो स्मॉल एन है वो है हमारा नंबर ऑफ Flip-Flop, यानी कि कितने Flip-Flop यूज हो रहे हैं। कैपिटल एन है वो है हमारी मॉड वैल्यू। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें मॉड वैल्यू ऑलरेडी पता है जो कि थ्री है। तो यहाँ पे अगर मैं थ्री लिखूं तो मुझे टू की पावर क्या लेना चाहिए, तो अगर मैं टू की पावर वन लेती हूँ इन केस, तो यहाँ पे टू आएगा, तो वो तो कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है। तो अगर मैं टू की पावर टू लूँ which is equal to four, और four is greater than equal to three, क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? तो yes, this condition is satisfying, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे हमें पता चल गया कि जो हमारा नंबर ऑफ Flip-Flop है वो कितने हैं, टू है, यानी कि एन की वैल्यू क्या आई, टू आई। तो नंबर ऑफ Flip-Flops हम टू यूज करेंगे। अब आता है स्टेप टू। तो स्टेप टू की अगर बात करें तो स्टेप टू होता है हमारा स्टेट डायग्राम। हमें बनाना होता है state diagram. State diagram, state diagram क्या होता है बेसिकली, ये हमें बताता है कि हमारी प्रेजेंट स्टेट क्या है और नेक्स्ट स्टेट क्या होने वाली है। तो अब अभी मैं क्योंकि मॉड थ्री काउंटर बना रही हूँ, तो मॉड थ्री में हमारी तीन स्टेट होंगी, वन मतलब जीरो वन टू, तीन ही स्टेट होंगी। जीरो के लिए जीरो जीरो, वन के लिए जीरो वन और टू के लिए वन जीरो, ठीक है। तो ये तीन स्टेट्स होंगी। तो यहाँ पे मैं इन्हें ड्रॉ कैसे करते हैं, तो जब हम स्टेट डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो हमने कंडीशन लिखी पहली जीरो वन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो स्टेट आएगा वो आएगा जीरो जीरो जीरो, फिर जीरो वन, और उसके बाद जो हमारी स्टेट आएगी वो आएगी वन जीरो, ठीक है। अब हम यहाँ पे इसे एरो से डिफाइन करते हैं कि जो हमारा जहां से हमारा स्टार्ट होता है ये एरो, वो हमारी प्रेजेंट स्टेट होती है, और जहां पे हमारा ये एरो का साइन होता है ये हमारी नेक्स्ट स्टेट होती है। तो जीरो जीरो के बाद नेक्स्ट स्टेट आई zero one, one zero one के बाद नेक्स्ट स्टेट आई वन जीरो, और वन जीरो के बाद नेक्स्ट स्टेट आएगी जीरो जीरो। तो इसी साइकिल में हमारा जो Synchronous Counter है वो घूमेगा, ठीक है। तो ये हमारी स्टेट डायग्राम होगा। अभी इसके बाद आते हैं स्टेप थ्री पे। स्टेप थ्री हमारा ये है कि हमें पता होना चाहिए कि हमारी जो, क्योंकि हम JK Flip Flop से डिजाइन कर रहे हैं तो हमें JK Flip Flop की Truth Table पता होनी चाहिए। तो JK Flip Flop की मैं Truth Table लेके आ जाती हूँ, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बना रखी है एक पेपर में। तो JK Flip Flop की जो Truth Table थी पहले मैं उसे एक्सप्लेन कर देती हूँ, फिर हम इससे एक छोटी एक्साइटेशन टेबल क्रिएट करेंगे। और अगर आपको JK Flip Flop का मतलब अभी कंफ्यूजन है JK Flip Flop में, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके मैंने JK Flip Flop की बहुत ही अच्छी एक्सप्लेनेशन वीडियो बनाई हुई है। तो अभी आगे बढ़ते हैं। तो जब हमारा जे के दोनों जीरो और क्यू एन भी जीरो है तो क्यू एन वन प्लस जो था हमारा जीरो था, ठीक है। इसी तरह से जब हमारा जे के जीरो है, क्यू एन वन है, तो हमारा Q N one plus Q N plus one one था। इस तरह से यहाँ पे हमारी जो JK Flip Flop की Truth Table कुछ ऐसी थी। अब इससे देख के हम एक स्मॉल एक्साइटेशन टेबल क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो स्टेप थ्री है हमारा क्रिएट क्या कहते हैं JK flip flop excitation table, यानी एक्साइटेशन टेबल हमारी बन रही है JK Flip Flop की। पहले हम JK Flip Flop की बनाएंगे, इसके बाद हमारी एक और एक्साइटेशन टेबल बनेगी। तो JK Flip Flop की एक्साइटेशन टेबल में हम क्या करेंगे, मैं ये क्यों बना रही हूँ ये भी आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे हम जो कंडीशन लेंगे वो पहले हम लेंगे Q N, Q N plus one और उसके बाद हम यहाँ पे जे और के लिखेंगे। यहाँ पे मैंने क्या किया, इन दोनों को पहले लिखा है और जे के को बाद में लिखा है, ठीक है। ये भी आपको पता चल जाएगा आगे मैंने ऐसा क्यों किया है। तो यहाँ पे अगर मेरी ये दो स्टेट है, प्रेजेंट स्टेट और नेक्स्ट स्टेट है, तो यहाँ पे मेरी कुछ ही कंडीशंस बनेगी। मैं उन कंडीशंस को लिख लेती हूँ zero zero, zero one, one zero, one one. मेरी ये चार ही कंडीशंस बनेगी, ठीक है, सिंपल सी बात है। अगर मेरी ये चार कंडीशन बन रही हैं तो अब मैं अगर देखूँ तो क्यू एन ज़ीरो है और क्यू एन प्लस वन भी ज़ीरो है, तो जे और के क्या होना चाहिए। तो अगर मैं इस अपने Truth Table से देखूँ तो जब मेरा क्यू एन भी ज़ीरो है, जब मेरा क्यू एन भी ज़ीरो है और क्यू एन प्लस वन भी ज़ीरो है, तो ऐसी कंडीशन मेरे पास सिर्फ एक नहीं है, मेरे पास दो हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्यू एन और क्यू एन प्लस वन दोनों ही ज़ीरो ज़ीरो हैं। तो इस केस में अगर मैं जे और के की वैल्यू देखूं तो जे की वैल्यू देख रही हूँ तो दोनों में ही ज़ीरो ज़ीरो है, बट जो के की वैल्यू है वो चेंज हो रही है, ठीक है, एक में ज़ीरो है एक में वन है, आपको दिख रहा होगा। तो इस केस में यहाँ पे जे तो मेरा फिक्स ज़ीरो है ही है, के जो है वो हमारा क्या है, ज़ीरो और वन दोनों के बीच में चेंज हो रहा है। तो अगर ऐसी कंडीशन होती है तो हम उसे क्या बोलते हैं, डोंट केयर कंडीशन। तो डोंट केयर को मैं यहाँ पे एक्स से रिप्रेजेंट कर रही हूँ या फिर क्रॉस साइन से बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सेम नेक्स्ट स्टेट पे चलते हैं, क्यू एन ज़ीरो है, Q N plus one one है। तो अगर मेरा क्यू एन ज़ीरो है और Q N plus one one है, ऐसी भी मेरी दो कंडीशंस हैं, ज़ीरो और वन। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दो कंडीशंस हैं। तो अगर मैं दोनों को लेके चलूँ तो मेरा दोनों केसेस में जो जे है वो वन है, बट जो के है वो चेंज हो रहा है। तो सेम यहाँ पे लिख सकती हूँ कि जे वन और के जो है वो डोंट केयर है। इसी तरह से अगर वन और ज़ीरो की बात करें नेक्स्ट स्टेट की, तो वन और ज़ीरो मेरा यहाँ पे भी है और वन और ज़ीरो मेरा कहाँ पे भी है। अरे क्या Truth Table बना दिए रे मैंने, ज़ीरो वन और ज़ीरो, वन और ज़ीरो, वन और ज़ीरो मेरा यहाँ पे भी है। अच्छा, इसकी जो ये टेबल है ना, यहाँ पे लास्ट में वन और ज़ीरो रहता है, ठीक है, मैंने ये गलती से बना दिया था। तो यहाँ पे भी वन और ज़ीरो है, तो ये भी वन और ज़ीरो ही है, ठीक है। तो अब मैं इसके लिए जे और के देखूँ तो जे जो है वो ज़ीरो और वन यहाँ पे चेंज हो रहा है, के हमारा फिक्स है। आप देखोगे के हमारा वन है, बट जे और जे जो है हमारा चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे जे को हम डोंट केयर लिखेंगे, के हमारा फिक्स वन है तो यहाँ पे हम वन लिखेंगे, ठीक है। अब हम वन वन की बात करें तो यहाँ पे दो ही चीज़ें रह गई हैं, वन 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 वन। तो इसके लिए अगर मैं जे देखूँ तो चेंज हो रहा है, बट के जो है वो फिक्स जीरो है, तो जे चेंज हो रहा है इसका मतलब डोंट केयर, और के फिक्स है यानी कि जीरो। तो ये मेरी जो है वो JK Flip Flop की JK Flip Flop की एक्साइटेशन टेबल क्रिएट हो गई है।
तो स्टेप थ्री पे हमने जेके की एक्साइटेशन टेबल बना ली। अब हम अपने एक्साइटेशन टेबल बनाएंगे काउंटर के लिए, यानी कि स्टेप फोर। तो जो हमारा स्टेप फोर है वो है एक्साइटेशन टेबल ऑफ काउंटर।
अभी यहाँ पे जो एक्साइटेशन टेबल बनेगी वो उसके जो हमारे कॉलम्स रहेंगे वो क्या क्या रहेंगे बता देती हूँ। तो क्योंकि हमारे जो नंबर ऑफ Flip-Flop है क्या है, टू हैं, दो Flip-Flop है, तो यानी कि हमारे दो जेके होंगे। एक में हमारा जे, हम मान लेते हैं जे ए के ए और एक में रहेगा जे बी के बी। कुछ इस तरह से हमारे दो जो हमारे रहेंगे Flip-Flops यूज़ होंगे। तो हमें क्या चाहिए, दो आउटपुट चाहिए, तो उसके लिए हमें दो इनपुट भी चाहिए होगा। तो हम क्या करते हैं, ऐसे जो हमारे जो कॉलम्स बनेंगे वो कुछ ऐसे बनेंगे, Q B Q A, Q B का एन प्लस वन और क्यू ए के लिए एन प्लस वन, सेम यहाँ पे जे आपका जे बी के बी फिर जे ए के ए, ठीक है, कुछ इस तरह से आपके जो रहेंगे वो इनपुट्स रहेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या है हमारा Q B Q A Q B N plus one, Q A N plus one और J B K B J A K हमने ले लिया है। तो हम यहाँ पे अपनी स्टेट्स लिख लेते हैं कि जो हमारा जो स्टेट होंगी वो क्या होंगी। तो ज़ीरो ज़ीरो होगी या तो ज़ीरो वन होगा, वन ज़ीरो होगा या वन वन होगा, ठीक है, कंडीशंस हमारी यही होंगी। अब इसके बाद हमें क्या चाहिए, नेक्स्ट स्टेट चाहिए। तो नेक्स्ट स्टेट के लिए हम अपना अपना क्या कहते हैं, स्टेट डायग्राम याद करते हैं। तो हमारा स्टेट डायग्राम था ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो वन, फिर वन ज़ीरो, वन ज़ीरो, क्योंकि ये मॉड थ्री काउंटर है तो यहाँ पे सिर्फ थ्री ही स्टेट थी। बेसिकली यहाँ पे हमारी चार स्टेट आ रही हैं, हमने चार स्टेट लिखी हैं, बट हमारे मॉड थ्री काउंटर में सिर्फ थ्री ही स्टेट्स हैं, तो हमें थ्री ही स्टेट्स के हिसाब से चलना है। तो क्योंकि हमारी जब ज़ीरो ज़ीरो फर्स्ट स्टेट है तो नेक्स्ट स्टेट क्या है, ज़ीरो वन। तो यहाँ पे जब हमारी ज़ीरो ज़ीरो फर्स्ट स्टेट है तो नेक्स्ट स्टेट है ज़ीरो वन। जब हमारी ज़ीरो वन स्टेट है प्रेजेंट स्टेट, तो नेक्स्ट स्टेट क्या है, वन ज़ीरो। ज़ीरो वन के बाद हमारी नेक्स्ट स्टेट है zero one, one zero one zero. जब हमारा वन ज़ीरो है तो नेक्स्ट स्टेट क्या है, ज़ीरो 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 ज़ीरो। जब हमारा वन वन है, जब हमारा वन वन है तो यहाँ पे वन वन तो प्रेजेंट नहीं है, तो अब इस केस में कन्फ्यूजन होता है कि यहाँ पे क्या लिखा जाए। तो जब यहाँ पे दोनों वन वन है तो इसका मतलब डोंट केयर कंडीशन हम इसे कंसिडर करके चलते हैं कि हमें कोई इशू नहीं है, ज़ीरो हो या वन हो, हम सिर्फ मोड थ्री बना रहे हैं तो हमें सिर्फ इन तीन पे फोकस करना है, तो हम इसे डोंट केयर रखेंगे, ठीक है। अब हम J A K A J B K B fill करते हैं, तो ये हम अपने एक्साइटेशन टेबल से फिल करेंगे, इसीलिए मैंने ये जे के की एक्साइटेशन टेबल बनाई थी। और इसी एक्साइटेशन टेबल को आप किसी भी काउंटर के लिए यूज़ कर सकते हो, किसी भी काउंटर के लिए आपके लिए ईजी रहेगा। तो हम यहाँ पे चलते हैं। अगर मैं पहले मैं बी वाला फिल कर रही हूँ तो मैं सिर्फ बी ही लूँगी, मतलब Q B Q B plus Q B N plus one और जे बी के बी फिल करूँगी। तो जब मेरा क्यू बी ज़ीरो है, Q B N plus one भी ज़ीरो है, तो मेरा जे बी के बी क्या आ रहा है, तो क्यू और Q N plus one zero है तो ज़ीरो और डोंट केयर आ रहा है, तो यहाँ रहेगा ज़ीरो और यहाँ रहेगा डोंट केयर, ठीक है। इसी तरह जब क्यू बी ज़ीरो है, मतलब क्यू ज़ीरो है और Q N plus one one है, ज़ीरो और वन, ज़ीरो और वन पे क्या आ रहा है, वन और डोंट केयर, तो यहाँ रखेंगे वन और यहाँ लिखेंगे डोंट केयर। जब वन है और ज़ीरो है, वन और ज़ीरो, तो क्या आ रहा है डोंट केयर वन, तो डोंट केयर और वन रखेंगे। जब वन है और डोंट केयर है तो हमें कोई उससे कोई इशू नहीं है, हम इसे डोंट केयर ही छोड़ देते हैं क्योंकि हमें यहाँ नहीं पता है कि क्या कंडीशन है। अब हम जे ए के ए के लिए भी बना देते हैं। तो अगर क्यू ए ज़ीरो है, Q N plus one A one है, तो ज़ीरो वन पे क्या था, वन और डोंट केयर है, तो यहाँ वन और डोंट केयर लिख लेंगे। अब वन और ज़ीरो है तो वन और ज़ीरो के लिए डोंट केयर वन है, तो यहाँ लिख लेंगे डोंट केयर और वन। अब नेक्स्ट क्या है हमारा, ज़ीरो और ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो के लिए ज़ीरो और डोंट केयर था तो ज़ीरो और डोंट केयर लिख लेंगे। अब लास्ट हमारा फिर वही है वन और डोंट केयर, तो इसके लिए डोंट केयर ही छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये हो गई हमारी एक्साइटेशन टेबल काउंटर के लिए। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब हमें इसे सिंप्लीफाई करना है J B, K B, J A, K A को, ठीक है। अब तो हमारा जो स्टेप फाइव है वो यहाँ पर है, स्टेप फाइव है के मैप ड्रॉ करना या सिंप्लीफाई करना बेसिकली। तो सबसे पहले जो मैं सॉल्व करूँगी वो मैं जे बी के लिए कर लेती हूँ, ठीक है। वन बाय वन करेंगे, जे बी फिर के बी फिर जे ए ए। जे बी के लिए जब हम करेंगे, this is for J B, okay क्या दिख रहा है, हाँ ठीक है दिख रहा है, ये जे बी के लिए है। तो यहाँ पे जे बी के लिए मैं क्या रखूँगी कंडीशंस में, क्यू ए क्यू बी, तो क्यू ए हमारे या तो ज़ीरो हो सकता है, वन ज़ीरो वन, ठीक है, इस तरह से रहेगा। तो अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, ये फिल करना है, ये zero one don't care don't care. तो ये कैसे फिल करना है, नॉर्मली आप देख सकते हो कि जब क्यू बी ज़ीरो है, क्यू ए भी ज़ीरो है, जब दोनों ज़ीरो है तो ज़ीरो आ रहा है, जब ज़ीरो वन है, ज़ीरो वन है तो वन और जब ज़ीरो वन है तो यहाँ पे वन आ रहा है, और जब वन ज़ीरो है, वन ज़ीरो है तो डोंट केयर आ रहा है, और वन वन पे भी डोंट केयर आ रहा है, ठीक है। इस तरह से मैंने यहाँ पे के मैप ड्रॉ कर दिया। अब इसे सिंप्लीफाई करना है, तो यहाँ पे जो हमारी कंडीशन होती है वो ये है कि हमारे मैक्सिमम नंबर ऑफ जो आपके बॉक्सेस हैं वो बनने चाहिए, मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ वन होने चाहिए उसमें, तो हम बनाएंगे, ठीक है। पर वो हमारा क्या होना चाहिए, किसकी टू की पावर में होना चाहिए। तो यहाँ पे जो हमारा बन रहा है वो हमारा सिर्फ एक ही बन रहा है। अगर आप ये बोलेंगे कि डोंट केयर डोंट केयर बन रहा है, तो हम डोंट केयर डोंट केयर को नहीं बनाते हैं क्योंकि इसका कोई मीनिंग नहीं होता है। हमेशा हमारा उसमें एक वन प्रेजेंट होना चाहिए, एटलीस्ट वन, तो ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये वन और डोंट केयर से बना दिया है। तो अब हमारा जो जे बी होगा वो क्या आएगा, तो जे बी के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो क्यू ए जो है वो यहाँ पे हाई है, तो ये वाला हमारा आ रहा है, और ये क्यू बी के ज़ीरो और वन दोनों क्या बोलते हैं, इसे हम कैंसिल आउट बोल देते हैं। मान लो कैंसिल हो गए, ये दोनों नहीं आ रहे हैं, तो क्यू ए वाला जो हाई है तो क्यू ए आ रहा है, यानी कि जो जे बी है वो क्यू ए के इक्वल है, ठीक है। नेक्स्ट बनाती हूँ मैं अपना के बी के लिए।
से भाई ज़ीरो ज़ीरो पे था तो don't care, don't care, one don't care, ठीक है, इस तरह से है। तो अब अगर अब बनाऊंगी तो क्योंकि यहाँ पे कोई भी ज़ीरो नहीं है और सारे डोंट केयर है, तो मैं मैक्सिमम नंबर को अगर काउंट करूँ तो मैं पूरा का पूरा ही ले सकती हूँ। तो अगर मैंने पूरा का पूरा ही जो है चारों के चारों ले लिया, मतलब सारे नंबर ऑफ जो सेल्स हैं हमारे ऑलरेडी हमने ले लिए, तो हम हमारी जो आ, मतलब क्या बोलते हैं सिंप्लीफाई करके क्या आएगी इक्वेशन, तो हमारी इक्वेशन आती है वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी के बी की जो वैल्यू हो गई वो वन हो गई। अब हम ड्रॉ करेंगे, नेक्स्ट है हमारा जे ए के लिए, यह है हमारा जे ए। तो अब वापस से one don't care zero don't care, मैं ऐसे लिख लेती हूँ one don't care zero don't care, ठीक है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपके यही दो बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एक ज़ीरो आ रहा है, तो इस हिसाब से अगर मैं देखूँ तो ये क्यू ए हमारा कैंसिल आउट हो गया क्योंकि ज़ीरो वन है, तो यहाँ ज़ीरो वन को हम इग्नोर करते हैं। ये ज़ीरो है तो ज़ीरो को हम क्यू बी नहीं लिखेंगे, क्यू बी का बार लिखेंगे। क्यों? क्योंकि वो ज़ीरो है, ज़ीरो पे हमारा ये कंडीशन मीट हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद हम बना लेते हैं लास्ट अपना के ए के लिए, चार हमारे यहाँ पे बने, तो के ए के लिए है ये Q A Q B zero one zero one, don't care one don't care don't care don't care one don't care don't care. तो ये भी जो है पूरा का पूरा हम इसे यहाँ पे ले सकते हैं। तो क्योंकि हमने यहाँ पे पूरा कंसिडर कर लिया तो हमारी जो के ए की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, वन आएगी यहाँ पे भी, ठीक है। तो हमने यहाँ पे के मैप को भी सिंप्लीफाई कर लिया है, यानी कि हमने चारों के चारों अपनी इक्वेशंस निकाल ली हैं। अब हमें सिर्फ लास्ट में डिज़ाइन करना बाकी है। तो अब आता है फाइनल स्टेप, यानी कि स्टेप सिक्स, काउंटर को डिज़ाइन करना, ठीक है, डिज़ाइन करना। तो डिज़ाइन करने के लिए जो मेरी आउटपुट्स आई थी एक बार वो लिख लेती हूँ मैं। तो ये मेरी चार आउटपुट्स वहाँ पे सिंप्लीफाई करके हमारी निकल के आई थी। अब हम इसी की हेल्प से डिज़ाइन करेंगे। तो क्योंकि हमें पता था कि हमारे नंबर ऑफ Flip-Flops कितने लगेंगे, दो लगेंगे, तो फटाफट से दो Flip-Flop यहाँ पे बना देते हैं, JK Flip-Flop. अब यहाँ पे क्यू एन होगा और यहाँ पे क्यू एन बार होगा। हमारी JK Flip-Flop की आउटपुट्स कुछ ऐसी होती है ना, क्यू एन और क्यू एन बार। तो यहाँ पे हम इसे क्यू एन की जगह पे क्यू ए मान लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे इसे क्यू बी मान लेते हैं, जो कि हमारा इजी होगा हमारा कंसीडर करने में, ठीक है। तो और यहाँ पे हमें क्या चाहिए, क्लॉक चाहिए होती है, क्योंकि हमारा Synchronous Counter है तो हमारी जो क्लॉक रहेगी वो क्या रहेगी, सेम रहेगी दोनों ही हमारे काउंटर्स के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्लॉक दे दी है, ठीक है, क्लॉक।
अब इसके बाद हमारा जो ये था, हम अब इसके हिसाब से चलेंगे। तो जे बी क्या है मेरा, क्यू ए है, जे बी, जे बी मेरा क्यू ए, यानी कि इन दोनों को हम जोड़ देंगे, कनेक्ट कर देंगे। के बी क्या है मेरा, वन है और सॉरी के बी और यहाँ पे के ए, के बी और के ए मेरा दोनों ही वन है, तो यहाँ पे मैं इसे लॉजिक वन दे दूँगी, लॉजिक वन यानी कि हाई दे दूँगी। सेम इसे भी मैं यहाँ पे लॉजिक वन दे दूँगी यानी कि हाई दे दूँगी, ठीक है, दोनों को ही। इसके बाद अब मेरा लास्ट बच रहा है जे ए जो है वो क्यू बी का बार है, तो जे ए क्यू बी का बार यानी कि इसे इससे कनेक्ट करना है क्यू बी बार से, तो हम इससे इसे कनेक्ट कर देंगे क्यू बी बार से। तो ये बन गया हमारा, रेडी है हमारा JK Flip Flop डिज़ाइन, मतलब हमारा काउंटर डिज़ाइन हो गया है। बट हमें आउटपुट कहाँ मिलेगी, ठीक है, तो आउटपुट हमें क्यू ए और क्यू बी पे ही मिलेगी। तो यहाँ पे जो हमारी एक आउटपुट यहाँ आएगी और एक आउटपुट यहाँ आएगी। अब आउटपुट के लिए जो दो नंबर आएंगे हमारे यहाँ पे बेसिकली ज़ीरो वन इस तरह से, तो यहाँ जो आता है वो हमारा एम एस बी आता है और यहाँ हमारा एल एस बी आता है, ठीक है, क्यू ए और क्यू बी है ना, तो एल एस बी और एम एस बी आएगा, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे आएंगे, मतलब जो भी नंबर यहाँ आ रहा है वो हमें फर्स्ट कंसीडर करना है। जैसे हमारा ज़ीरो ज़ीरो है, ज़ीरो वन है, वन ज़ीरो है, यही तीन हमारे नंबर्स आएंगे जो जनरेट होंगे। तो एम एस बी हमारा ये होता है, ठीक है, तो एम एस बी हमारा इस साइड आएगा और एल एस बी हमारा इस साइड आएगा। तो जब आप डिज़ाइन करें तो कन्फ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है, कन्फ्यूज़ होने की कि ये उल्टा क्यों आ रहा है, ठीक है, क्योंकि एल एस बी इसे कहते हैं और एम एस बी इसे कहते हैं। तो ये था मोड थ्री Synchronous Counter को डिज़ाइन करने का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में लिख के पूछ सकते हैं।